सलाम जैमसी की and welcome to music box simple songs पर खुबसूरत words is the best music आज की शूर में मैं आपके लिए बहतरीन songs लाई हूँ जिनके lyrics reflect करेंगे उन चीजों को जो हम कहना तुचाते हैं पर अकसर शब नहीं ढून पाते हैं ये simple songs होंगे from Hallelujah the band, Rajiv Smith and Sam Sahotra हम जानेंगे कि कैसे हम जान सकते हैं कि कौन असल में धार्मिक है और कौन है धोके बास जब हम सुनते हैं इस कहानी को जो कि एक ऐसे आदमी की है जो कि कुछ भी करने को तयार था एक बेटे की चाहत में हम जानेंगे क्यूं और कैसे हमें प्रातना करनी चाहिए क्या हमें दिन में कई बार प्रातना करनी चाहिए कुछ खांस शब्त कहने है कुछ खांस तरह के कपड़े पहनने है एक खांस तरीके से बैटना या किसी पवित्र स्थान में जाना होगा तो मेरे सांथ पुरिशों में बने रहे खुबसूरत संगीत को इंजोई करें और अपने प्रातना के जीवन के बारे में बहुत कुछ सीखें प्रोगर्म की शिर्वाद करते हैं हालेलुया दबैन के साथ चोटी चोटी गलियों में गुजता है तेरा बढ़ाना कच्छे घरों दों में तेरी सिथाए सुखोशाँ पूड़े पूड़े हाथों ने ठाम के रखा तेरा कलान कमजोर नजरों का तेरी ही जानिब है दिया संगी यार मेरे आख देल मैं नूख आख रो ओ की जान देने मेरे नाम सिथा की संगी यार मेरे आख देल मैं नूख रो ओ की जान देने मेरे नाम सिथा की संगी यार मैं तो हर नगर अपने खुदावन की राने सावार का तनूख मैं तो हर नगर अपने खुदावन की राने सावार का चलों तेड़े मेरे रस्तों पर तेरी और जरते हैं दमां कितनी भी दूरी हो तुझ में ही करते हैं कयां छोटी छोटी गलियों में कुजिता है तेरा बयाना कच्चे धरों में तेरी सिताएं सोशां तेड़े आदे लादे लादे जाया में ते लादे लादे जोगिया दि होके वोई सामे होई सातवा वो खेड़े आदे नावे लाया मैं ते लाया सी सदा जो गिया दी होके वोई साव मैं होई ली साथ तबा मैं तो हूँ दुलकी उस दुले रगागी आसमान से दो आएगा मैं तो हूँ दुलकी उस दुले रगागी आसमान से दो आएगा छोटी छोटी गलियों में कुचिता है तेरा बया नाव कच्चे घरोनों में तेरी सिताए सुभुना बुडे बुडे हाथों ने ठाम के रखा तेरा कला कमजोर नजरों का तेरी ही जानिव है चोटी छोटी गलियों में प्रभ येसु मसी की शांती और उपस्तती जुरूर दिखती है इन छोटी छोटी गलियों में और वाके में बड़े बड़े शहरों में भी प्रभ येसु हर एक के लिए है चाहे कोई अमीर या गरीब है लोगप्रे या गुमनाम है खुश या उदास है जवान या बूड़ा है कमजोर या फिर बलवन्त है यहोवा टूटे मन वालों के समीप है और पिसे हुआं का उधार करता है हम कौन है कि वो हमारे बारे में इतना सोचता है यह है मेरा प्रभु येसु I hope कि आप भी ये कह सकते हैं कि वो आप का भी येसु है और आप भी उसे जानते है कुछ देर में मेरे पास आप के लिए एक बहतरीन सोंग है जिसे आप बिल्कुल भी मिस मत करें और कहीं पर मत चाएं इसकी सिंपल पर बहुत ही बहतरीन स्टोरी लाइन है जिससे आप जब सुनेंगे तो जानेंगे कि इसके शब्ट जो है वो हमें एक फरक की गहराई की ओर ले जाते हैं इस अप रिलियंट वीडियो प्रडक्शन पाई नवीन मौरेस पर अब यह कहानी है एक ऐसे आत्मी की जो बेते की जहत में इतना खो चुका था कि वो कुछ भी करने को तयार था किसी की भी बात को सुनने को तयार था कोई भी कीमत देने को तयार था बस सिर्फ चाहता था क कोई उसकी मदद करे यह कहानी है गुर्णाम तासकी काड़ा थे सर्च पानी दा पॉना तो उस्तों बाद एक सो एक फे पानी दा पार्के रखे ओना ता मैं उनू किया बबाजी मेरे लाड़कियां लाड़का नहीं हुंदा है ता हूने मैंनू काफी सवाल पाए जिना बैच के उने काफी हजारा पियादा समान में लेक दन द करतों देदर को रहे ता फेर उस्तों बाद वी मेरे कागा लाड़कृ होई लाड़की होन तो बाद भी कॉश्मिन्यावाद हो लाड़की लई भी ओन एक देसी दोई बोना करती नहीं अच् Till방 कि भी मर गगी मेरा मान बहुत टोट गया, जोदो मेरा मान टोट गया ता मैंनू साधी रिस्तेदार लोदे आने रन्दे सी, उन्हा ने क्या के तुसी चार्चवेट चार्ज होता, च्याद राबत वा डिली सौन लेगा, मैं का ठीक है, मैं बहुत बाब्यानू मुंदा, पर चार्चवेट मैं आके देख लना, ते उन्नी सो ब्यासी, चौदा प्रयालनू मैं अथे जाके, जैसमसी दी संक्ति वे सौन के, ते मैं जैसमसी नो कुभूल कर लिया, मैं अपने पापांदा करार कर लिया, माफी मंग ले ते तोभा कर लिया, पूरे एक साल बाद मेरे कार बेटे ने जन जैसमसी नो कोई खांडर नी दिती, कोई केह नी दिता, कोई भी पैसा नी दिता, कोई मैं देनराद सेवा नी किती, चरफ आपनी जवान तोदा ता अनवादी किता, मेरा नाम गुर्णामदास, जदो मैं पहला सगा, मैं समीदा सगा के अंग्रेजन दा गुरू हुआ, आपनी दिता, आमीन करजा, नशा, पारिवारिक सोशन, गुसा, मायूसी, बिमारी, टूटे रिष्टे, शाररिक तकलीफे, बांचपन या फिर शैतानी साए, तो ईश्वेरे मदद सिर्फ एक प्रातना से दूर है, मैं आपके लिए शोके अंत में प्रातना करूंगी, और मैं चाहती हूँ, कि आप अगर प्रातना में शामिल होना चाहते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए हमसे कॉंटेक्ट करना चाहते हैं, तो आप कॉंटेक्ट टीटियल्स जो की प्रोग्राम के अंत में दिखाए जाएंगी, उसके तुरू हमसे राफ्ता कायम कर सकत हैं, कुछ देर में हम जानेंगे कि प्रातना कितनी सिंपल है, लोगों ने इसे एक बहुत ही मुश्किल चीज बना दिया है, लेकिन प्रातना जो है वो बहुत ही साधारन है, कुछ लोग कहते हैं कि मुझे प्रातना करनी नहीं आती, कुछ का मानना है कि मेरी प्रातना जो ह पर अब वक्त है कि मैं आपको दिखाऊं वो विडियो जिसके बारे में मैं कब से आप से बात कर रही हूँ Nice melody with simple words I'm sure आपका विश्वास जो है वो प्रभी ये सु में और जादा बढ़े का Here's Rajiv Smith हमारी इस इबातत में तो कर यकवाई है रब हमारी इस इबातत में तो कर यकवाई है रब मुबारक तुझ को कहने को मसीखाया है हम सब हमारी इस इबातत में तो कर यकवाई है रब हमारी इस इबातत की तो कर यकवाई हमारी इस इस इनत्रफ Eggs कलाब है हक तेरे कुछ आज ऐसा काम कर जाएं कि ऐसा काम कर जाएं तेरे जल्वे यहां पर हो की रूहे पाक उतर जाएं की रूहे पाक उतर जाएं मुबार्क तुझ को कहने को मसीखा आएं हम सब हमारी इस इबादत में तुटर यगवाई आए रब हमारी तुझ सुपा बन जाएं तेरी हम हम्द करते हैं तेरी हम हम्द करते हैं तेरे तालिब है हम दिल से तेरा दम दोज भरते हैं तेरा दम दोज भरते हैं तेरा दम दोज भरते हैं मुबारक तुझ को कहने को मसीः आएं हम सब हमारी इस इबादत में तुटर यगवाई आए रब तेरा दम दोजप भरते हैं चलाओ बेताब हम सब भी कहें सब हाँ हाले दिल उससे कहें सब हाले दिल उससे कहें आमीन बड़े ही अदब से मिलके बड़े ही अदब से मिलके मुबारक तुछ को कहने को मसीहा आए हम सब हमारी इस इबातत में हमारी इस इबातत में तु कर यगवाई आए रब आए हम सीकसान तु कर दो दो हम सब दो हम बड़े ही एक सिंपल स्टोरी लाइन जिससे हम सीख सकते हैं कि कैसे सिंपल कामों से हम दूसरों की मदद कर सकते हैं जो किसी मुश्किल में है परमेश का वचन बांटना अब पहले से कहीं ज़्यादा आसान हो चुका है सोशल नेट्वरकिंग के थुरू आप बहुंसे इंकरजिंग मेसेजिस को दुनिया तक पहुंचा सकते हैं बहुंसे संदेश और राय लोगों के द्वारा दी गई है पर वो हमारी मदद उस कदर नहीं कर सकते जैसे प्रभु का वचन हमारी मदद कर सकता है परमेश जो है वो हमसे प्यार करता है परमेश हमें हमसे भी जादा जानता है उसने तो हमें बनाया है और वो जानता है कि कैसे हमारी मदद करनी है वो जानता है कि कैसे हमारे टूटे दिल को जोड़ना है जब हम गिरते हैं कैसे हमें संभालना है कैसे हमारी जीवन को दुबारा सही करना है उसका प्यार हमें संभालता है जब हम जीवन की तुफानों से गुजरते हैं लेटर हम सुनेंगे हमारे फाइनल सॉंग अफ दे शो को जो की बाइबल में जबूर नौ पर अधारित है पर अब आईए हम अपने प्रातना की जीवन पर गौर करते हैं परातना दिन की चावी और रात का ताला होना चाहिए वो जीवन को चलाने वले स्टीरिंग वील की तरह होना चाहिए ना की स्पेर टायर की तरह तो हमें बताने की लिए कि कैसे और क्यों परातना करनी है है थीन अदास हम प्रात्ना क्यों करें? हमें प्रात्ना करनी है क्योंकि हमें इसकी जरूरत है हमें अपने आपको ये याद दिलाना है कि दुनिया भर की सभी मुश्किलों का हल हम नहीं लेकिन हम उसके पास जा सकते हैं जिसके पास सभी मुश्किलों का हल है प्रातना हमें परमेश्योर के दिल उसकी योजना और उसके बरकतों के करीब ले आती है प्रातना हमें इंपॉसिबल को भी पॉसिबल करने का यकीम देती है प्रातना हमारे दिल को दूसरों के लिए बहुत बढ़ा कर देती है ये एक नमरता का कार्य है प्रात्ना हमारे दिमाग को आराम देती है प्रात्ना ही हमारा पहला कदम होना चाहिए जब हम किसी को मदद के लिए बुलाना चाहते हैं हम प्रात्ना कैसे करें? क्या हमें नहाने की जरूरत है या किसी खास कपड़ों को पहने की जरूरत है गुटने टेक कर किसी खास जगा पर जाकर हाथ जोड़कर आँखे बंद करके या फिर किसी खास समय में वरत रख के दुआ करनी चाहिए या फिर दूसरों को अपने लिए प्रात्ना करने के लिए कहें या फिर किसी खास दिन में प्रात्ना करनी है कैंडल लगाके या अगरवत्ती जलाकर, घंडी पजाकर या फिर हम उंची उंचे प्रात्ना करें ताकि हर कोई हमें सुन सके या फिर हमें देख सके आखर ये लिस्ट जो है वो काफी लंबी जाती रहती है कि हम प्रात्ना आखे करें कैसे लेकिन हर इक के लिए अपना एक चुनाव है कि वो परमेश्वर से प्रात्ना किस तरीके से करना चाहता है important बात यानि कि महत्पूर्ण बात ये है कि आपका प्रात्ना का समय बोरिंग नहों बलके वो आपका एक व्यप्तिगत समय होना चाहिए परमेश्वर के साथ हम किस चीज के लिए प्रात्ना करें हर चीज के लिए परमेश्वर जैसा है उसे वैसा ही अपनाएं और उसकी इज़त करें उसकी मर्जी उसकी परफेक्ट विल हमारी जंदगी हमारे समाज और गवरन्ट में पूरी हो इसके लिए प्रात्ना करें जिन्दगी के हर ख्षेत्र में उसकी इश्वरिय मदद हमें मिले और किसी ने हमारे साथ गलत किया हैं तो उसे माफ करें और इतने हलीम हो कि हम भी खुद अपनी गलती मान सकें जिन्दगी में और दुनिया में जितनी भी बुराई हैं उससे हमें प्रोटेक्शन मिले और आजादी थी किसी चीज के लिए भी प्रात्ना करें लेकिन वो प्रात्ना पुरे विश्वास और शुकर गुजारी के साथ हो हमारी प्रात्नाओं का जवाब क्यों नहीं मिलता? बहुत सारी वज़ा हैं बहुत सारी चीजें हैं जिनकी वज़ा से हमारी प्रात्नाओं का जवाब रुक सकता है जैसे की माफ ना करना और पाँ जब हम किसी को जिसने हमारे लिए गलत किया हैं माफ नहीं करते तो परमेश और हमारी प्रात्ना नहीं सुन सकता है और कई बार हम पाते नहीं क्योंकि गलत मतलब के लिए माग रही होते हैं कई बार समेश आयद सही नहीं होता या फिर परमेशर के पास कुछ बहतर है हमारे लिए लेकिन अगर आपको पता है कि परमेशर ने आपको सुन लिया है तो आपको पता है कि जवाब आएगा क्या आपको भरोसा है कि परमेशों ने आपको सुना है प्रापना जैसे भी करे जब भी करे येश्यू में विश्वास के साथ करे हमारा ये भरोसा है जब हम प्रबु से मांगते हैं अगर हम उसके इच्छा के अनुसार मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है और जब हम ये जानते हैं कि जब हम मांगते हैं वो हमारी सुनता है तो हम ये भी जानते हैं कि जो भी कुछ हमने उससे मांगा है वो पाया भी है पाइबल बताती है कि कैसे हमें प्रात्ना करनी चाहिए प्रभु ने कहा और हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रात्ना और बिंती करते रहे और इसलिए जाकते रहो कि सब पवितर लोगों के लिए लगाता बिंती किया करो प्रभु कहते हैं दीन होकर प्रातना करें और मेरे दर्शन के खोजी होकर अपनी बुरी चाल से फिरें तो मैं स्वर्ख से सुनकर उनके पापों को शमा करूँगा और उनके देश को जीव से दियू कर दूँगा प्रातना का सबसे अच्छा उधारन तो खुद प्रभु यिसु ने दिया जब उसने अपने जेलों को दूआ रुबानी सिखाई आए हमारे बाप, जो तु आस्मान पर है, तेरा नाम पाक माना चाए, तेरी बाँशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आस्मान पर पूरी होती है, वैसे ही जमीन पर भी हो, हमारी रोस की रोटी आँच हमें बख्ष दे जैसे हमने अपने गुनाहगारों को माफ किया, वैसे ही तू भी हमारे गुनाहों को माफ कर, हमें आजमाश में ना पढ़ने दे, बलकि बुराई से बचा, क्योंकि बाँशाहत, खुद्रत और चला, हमेशा तक तेरा है, आमेन जब आप प्रातना करते हैं, तो येसु मसी पर विश्वास करें और शक्त मत करें, क्योंकि जिससे आप प्रातना कर रहे हैं, वो वफादार है, और वो कहीं साथा करने की ताकत रखता है, जो आप सोचते या मांगते हैं, मैं आपके लिए दुआ करूंगी अगर आप अग्री करते हैं, all you have to do is say आमेन, which means I agree, आप मेरे साथ सहमती में हैं, आईए दुआ करें सर्विशक्तिमान परमेश्र, धन्यवाद आपके बेटे प्रभु येसु के लिए, जिसे आपने इस धर्दी पर भेजा, ताकि हम हर तरह के अंदकार की ताकत, श्राप, पुष्टैनी श्राप और हर नेगिटिव श्राप से आज़ाद हो सके हम सब कुछ आपके उपर सौंट देते हैं, आपके हाथों में देते हैं और ये यकीन करते हैं कि कोई भी हत्यार जो हमारी हानी के लिए बना है, वो काम नहीं करेगा, प्रभु येसु के नाम से, आमेन I hope आपने भी आमेन कहा, friends. You can get in touch with me, Sherry, through the contact shown at the end of the program. Until next time, मैं छोड़ चलती हूं आपको Sam Sohotra के आवास में जबूर नौ के साथ. Keep watching and stay blessed. दाइं यहोवा याराब, आइं है तक्त तेरा, दाइं यहोवा याराब, आइं है तक्त तेरा, दू वास्ते नया दे, तक अपना है विचाया, दू वास्ते नया दे, तक्त अपना है विचाया, दू निया दातू करेंगा, इनसाफ सच्चा याराब, इनसाफ सच्चा याराब, इनसाफ सच्चा याराब, सच्चे आइनाल हूंदे, सच्चे आइनाल हूंदे, कौमा दे फैसले साफ, दाइन यहोवा याराब, काइन है तक्त तेरा, आसो ना दी है तू ये, जब दे चलाम तेरा, आसो ना दी है तू ये, जब दे जो नाम तेरा, जब दे जो नाम तेरा, जो ढूंड देने तेनू, जो ढूंड देने तेनू, ओना मुछड ना देगा, दाइन यहोवा याराब, काइन है तक्त तेराब, अगर आपको ये शोग पसंद आया, तो जरूर हिट करें सब्सक्राइब बटन को, नोटिफिकेशन को अन करें, ताकि आप अगले शोग को बिल्कुल मत मिस करें, ये वच्छाइब वच्छाइब, क्यू कर्दा कुन देजद, ओना नु याद कर्दा, तुछ कर्दा कुन देजद, होना नुयाद करदा होना नुयाद करदा पर याद आजजादी